गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपने यहाँ पर अपनी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे। और नेक्स्ट यूनिट जो मैं ले रहा हूँ सिलेबस के अकॉर्डिंग वो अपनी थर्ड यूनिट ले रहे हैं, ठीक है ना। थर्ड यूनिट अपनी बुक में सबसे बड़ी यूनिट है यहाँ पर, ठीक है। इसमें अगर अपने बुक के चैप्टर से काउंट करें तो सेवन चैप्टर आते हैं इसमें, ठीक है ना। तो इसमें four number chapter, five number, six, seven, eight, nine, ठीक है ना, सॉरी छः चैप्टर हैं, ठीक है ना, सात नहीं छः चैप्टर आते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि भाई पिछली बार भी मैंने इसके दो चैप्टर्स तो पिछली बार कराए थे, तो उनको तो मैं अभी नहीं करा रहा हूँ क्योंकि बाई चांस आपका सिलेबस थोड़ा सा कंप्लीट नहीं होता है तो आपको नोट्स उससे अवेलेबल हो जाएंगे क्लास से, ठीक है। तो बाकी मैं यहाँ पर करा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से आज स्टार्ट कर रहा हूँ एल्कीन का टॉपिक, ठीक है। वैसे तो अपने को क्या है कि आपको बताया था मैंने एग्जाम में क्या होता है, ठीक है, कि अपने को per unit one question attend करना है, तो आप हाफ, लगभग आप हाफ यूनिट भी कवर कर लेते हैं तो आपका एक क्वेश्चन का मैटर हो जाता है, ठीक है। तो वैसे तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, बट अपने क्या है कि मैक्सिमम अपने से जितना ज़्यादा कवर हो अपने उसी कोशिश में लगे रहेंगे। तो अब बात आती है अपने एल्किन से। तो एल्किन्स तो आप ऑलरेडी पढ़ते आए ही हैं, ठीक है ना, कि आपने ट्वेल्थ क्लास में भी इसके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा हुआ है, इनका nomenclature वगैरह। तो आज मैं थोड़ा सा रफली वर्क से यहाँ पर थोड़ी सी बात करूँगा, क्योंकि आज जो बात करेंगे अपन इनके nomenclature पर ही बात करेंगे। तो फर्स्टली इसकी डेफिनेशन की बात करें तो एल्किन क्या होती है कि एल्किन क्या होती है कि एक ओपन चेन वाले अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, जिनमें क्या होता है कि एक क्या होता है कि कार्बन कार्बन के बिटवीन एक डबल बॉन्ड होता है, ठीक है ना। वो क्या होती है यहाँ पर एल्कीन, क्या कहलाएगी एल्कीन। क्या होती है कि एल्कीन एक ओपन चेन, ओपन चेन वाले अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कार्बन्स होते हैं, जिनमें कार्बन कार्बन के बिटवीन, ठीक है ना, यानी कि C double bond C O, carbon carbon द्विबंध, ठीक है ना, होता है, ठीक है। तो ये एक मिनिमम कंडीशन यानी कि <clears throat> क्या है कि एक ओपन चेन अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, जिनमें क्या है कि एक क्या होता है, कार्बन कार्बन द्विबंध होता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई एल्किन की। तो एल्किन का क्या है कि इनको अपन क्या है कि ओलिफिन भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ओलिफिन के आधार पर ही <clears throat> olefin के आधार पर क्या है कि इसकी पूरी सीरीज को अपन क्या है कि ओलिफिन के नाम से भी इनको बता बोलते हैं, ठीक है। इनका जो जनरल फॉर्मूला होता है वो आपको ऑलरेडी पता ही है, क्या होता है, C N H two N, ठीक है ना। एल्किन, एल्किन और एल्काइन का आपको पता ही है। अब यहाँ पर अपन बात करेंगे इनके nomenclature. तो nomenclature में बात करें यानी कि नामकरण, नामकरण nomenclature क्या है कि एल्किन्स का अगर अपन बात करें तो तीनों मेथड्स में होता है। रूड यानी कि ट्राइबल सिस्टम, ट्राइबल सिस्टम यानी कि रूढ़ पद्धति। सेकंड कौन सी आती है इसकी, डेरिवेटिव पद्धति यानी कि व्युत्पन्न पद्धति, या आपने क्या बोले ड्राइव्ड, ड्राइव्ड सिस्टम। और थर्ड जो सबसे पॉपुलर है वो कौन सा है, I U P A C. इसका कंप्लीट नाम तो पता है ना, आप भूल भाल गए, ठीक है। आई यू पी ए सी का international union of pure and applied chemistry, ठीक है, याद रखना ये कभी कई बार उलझ जाते इसी में भी अपन। तो अब देखिए यहाँ पर <coughs> जो रूढ़ पद्धति है, सॉरी, अब अपन बात करते हैं रूढ़ पद्धति। तो रूढ़ पद्धति पर अपन बात करें तो इसमें क्या है, देखो फर्स्टली अपन बात करते हैं कि भाई यहाँ पर एल्केन है nomenclature में, या ना यहाँ पर जो अपन सफिक्स ऐड करते हैं, ठीक है ना, सफिक्स और परफिक्स यानी कि अनुलग्न और पूर्वलग्न और अनुलग्न जो लगाते हैं उसकी बात करेंगे पहले। तो इसमें क्या है कि भाई जो एल्केन है तो एल्केन का तो है ही, तो इसमें क्या वर्ड होता है, एन वर्ड अटैच है, तो एन के रिप्लेसमेंट यहाँ पर किससे होगा, इलीन, किससे होगा, इलीन से होगा, ठीक है, Y L E N E, ylene से करते हैं। तो इन्हें आपने क्या बोलेंगे, तो इस बेस पर क्या है कि एल्केन से इसका नाम क्या हो जाएगा, एल्किलीन, एल्किलीन।
ठीक है, एल्किलीन इनका नाम यहाँ पर हो जाता है। जैसे यहाँ पर अपने बात करें कि जैसे एथेन है तो एथेन को अपन क्या बोलते हैं, एथिलीन, रूढ़ पद्धति में। ठीक है, रूढ़ पद्धति की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर कि जैसे यहाँ पर सी टू एच फोर है तो इसका क्या रहेगा, एथिलीन, क्या नाम रहेगा, एथिलीन। ऐसे ही क्या हो जाएगा, प्रोपिलीन, ब्यूटिलीन, एसेट्रा आप बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो ये तो हो गई यहाँ पर किसकी, रूढ़ पद्धति में। इसके बाद बात आती है ड्राइव्ड सिस्टम में। ठीक है, तो ड्राइव्ड सिस्टम में अपन बात करें तो इसमें क्या होता है कि भाई इस पद्धति में सब एल्किनों को क्या है कि एथिल, एथिलीन का क्या माना जाता है, डेरिवेटिव मानते हैं। क्या मानते हैं, एथिलीन का डेरिवेटिव, एथिलीन का डेरिवेटिव यानी कि व्युत्पन्न, व्युत्पन्न मानकर यानी कि एथिलीन का व्युत्पन्न मानकर इनका क्या किया जाता है, यहाँ पर nomenclature किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे क्या है कि अपने एक एग्जाम्पल लें तो एग्जाम्पल क्या है, जैसे अपने यहाँ पास है एक स्ट्रक्चर अपने बनाते हैं यहाँ पर प्रोपीन की, C H three C H double bond C H two. अब आई में तो सीधी बात है कि प्रोपीन है ही, ठीक है, बट यहाँ पर क्या है कि इसमें आप एथिलीन का डेरिवेटिव मानेंगे इसको, तो ये तो हो गया एथिलीन और ये कौन सा ग्रुप हो गया, मैथिल। ठीक है, तो यानी कि वैसे तो अगर रूढ़ पद्धति में बात करें तो ये प्रोपिलीन है, ठीक है, लेकिन इस मेथड में बात करें तो ये क्या हो जाएगा, मैथिल ग्रुपों का नेम हो गया मैथिल एथिलीन, मैथिल एथिलीन इसका क्या हो जाएगा, नाम हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पर क्या है कि अगर अपना अदर एग्जाम्पल लेते हैं ब्यूटीन का, टू ब्यूटीन लेते हैं यहाँ पर, एथिलीन वन और टू, तो क्या हो जाएगा इसका, dimethyl ethylene, dimethyl, dimethyl ethylene. ठीक है, तो इस तरह अपने इस सिस्टम में इनका nomenclature करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जब दो एल्किल समूह क्या है कि एक ही द्विबंध पर क्या हो, एक ही डबल बॉन्ड पर, इसके लिए अपन बात करें तो क्या होता है कि जब two alkyl group, alkyl group are attached, यानी कि द्विबंध क्या है कि एक ही द्विबंधित कार्बन परमाणु से जुड़ो हो, तो उस कंडीशन में क्या है कि एल्किन क्या हो जाती है, एसिमेट्रिक एल्किन हो जाती है। ठीक है, क्या हो जाएगी, एसिमेट्रिक एल्किन हो जाती है कि जब दो एल्किल समूह एक ही, एक ही डबल बॉन्डेड द्विबंधित कार्बन एटम से अटैच हो या जुड़े हो, ऐड हो, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या है कि ये एल्किन क्या हो जाएगी, अनसिमेट्रिक या एसिमेट्रिक, असममित, एसिमेट्रिक हो जाती है, यानी कि असममित हो जाएगी। ठीक है ना, असममित और सममित का तो आप जानते ही है कि दोनों साइड क्या हो कि सेम हो, तो उस कंडीशन में क्या है कि सममित हो जाएगी, और क्या है कि दोनों साइड डिफरेंट हो तो वो क्या हो जाएगी, असममित हो जाएगी। जैसे अपने ये एग्जाम्पल लिया है तो इसके अकॉर्डिंग ये क्या है, सिमेट्रिक है। ठीक है, अगर यहाँ पर क्या है कि एल्किल ग्रुप में कुछ डिफरेंस आ जाता है कि इससे से ही दो एल्किल ग्रुप कोई भी अटैच हो जाए द्विबंधित कार्बन से, तो अब उस कंडीशन में अब क्या हो गया, ये एसिमेट्रिक हो गई है। तो अब इसका nomenclature अपन करेंगे यहाँ पर, तो एथिल का तो डेरिवेटिव है, एथिलीन का डेरिवेटिव तो है ही, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू मैथिल ग्रुप हो गए, तो डाईमेथिल एथिलीन तो इसका नाम है ही है, ठीक है, डाईमेथिल एथिलीन तो है ही है, बट ये क्या है, एसिमेट्रिक है, एसिमेट्रिक डाईमेथिल, डाईमेथिल एथिलीन, ठीक है, क्या हो जाएगा इसका, एसिमेट्रिक डाई एथिल एथिलीन इसका नेम हो जाए, क्योंकि एथिलीन का तो अपने इसको ड्राइव, ड्राइव्ड सिस्टम है तो इसका डेरिवेटिव मान ही रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो इस तरह से क्या है कि इनका nomenclature आप कर देंगे, ठीक है। इसके बाद थर्ड सिस्टम आता है अपना आईयूपीएसी सिस्टम। तो आईयूपीएसी सिस्टम में क्या करते हैं, तो देखो नॉर्मल सी बात है, आपको पता ही है रूल तो ये कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, और वो कार्बन चेन सेलेक्ट करते हैं जिसमें डबल बॉन्ड शामिल हो, ठीक है। नंबरिंग आप कहाँ से करेंगे कि डबल बॉन्ड वाले कार्बन को कम से कम नंबर मिले, ठीक है, ये भी आपको याद होगा, नहीं है तो मैं बता ही रहा हूँ। इसके अलावा क्या है कि इसमें जो अनुलग्न होता है, यानी कि जो परफिक्स होता है, सॉरी सफिक्स जो होता है यहाँ पर, वो क्या होता है, ईन, ठीक है। ईन किसकी जगह आएगा कि एन के रिप्लेसमेंट क्या होगा, ईन से, एन का रिप्लेसमेंट किससे होगा, ईन से होगा, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग यहाँ पर इनका नाम हो जाएगा। इसके अलावा क्या है कि जो मेन चेन है उस मेन चेन से क्या है कि एल्किल समूह जुड़े हों तो उनकी संख्या और जो स्थान होता है, यानी कि उनका नंबर और पोजीशन जो होती है वो क्या है कि इंग्लिश की अल्फ़ाबेट के क्रम में आप उसको क्या करते हैं, राइट करते हैं, ठीक है ना। बाकी यहाँ पर जो मैथिल ग्रुप है, सॉरी यहाँ पर अगर कोई एल्किल ग्रुप है या कोई हैलाइड ग्रुप जुड़ा हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आप क्या है कि नंबरिंग करते ही करते आए कि भाई यहाँ पर दो बातें ध्यान रखनी है कि अगर यहाँ पर क्या है कि कोई एल्किल ग्रुप इसके साइड चेन में अटैच है या कोई हैलाइड ग्रुप, कोई भी यहाँ पर क्या है कि सब्स्टिट्यूट ग्रुप यहाँ पर अटैच है, तो उस कंडीशन में क्या है कि आपको दो बातें ध्यान रखनी है कि सब्स्टिट्यूट ग्रुप को भी कम नंबर मिले और कार्बन डबल बॉन्ड वाले कार्बन को भी कम से कम नंबर लगे, लेकिन प्रायोरिटी आपको किसको देनी है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन को ही देनी है, ठीक है ना, कि डबल बॉन्ड वाले कार्बन को क्या मिले, कम से कम नंबर मिले, ठीक है। अगर बोथ साइड से क्या है कि सेम आता है तो फिर आप क्या है कि जो यहाँ पर सब्स्टिट्यूट ग्रुप अटैच है तो उस साइड से आप नंबरिंग करेंगे, ठीक है। और फिर उनका क्या है कि अगर क्या है कि यहाँ पर टू डिफरेंट टाइप के यानी कि मोर देन टू कोई भी ग्रुप यहाँ पर अटैच है चेन में, तो उस कंडीशन में क्या है कि आप उनका नाम किसमें लिखेंगे, किस ऑर्डर में लिखेंगे, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आप उनका नंबर लिखेंगे, यानी कि वहाँ पर क्या है कार्बन नंबर के साथ आपको क्या करना है कि उसको अल्फ़ाबेट ऑर्डर में आप राइट करेंगे, ठीक है, लिखेंगे उसको, ठीक है। तो ये इसके बारे में आईयूपीएसी सिस्टम में ये बात थी। तो कुछ एग्जाम्पल्स तो आपको क्या बताऊँ मैं, एग्जाम्पल्स तो आप जानते ही हैं, ठीक है। लेकिन क्या है कि इसमें कुछ ऐसे फॉर्मूले से आते हैं कि जिनमें क्या है कि उनके क्या बनते हैं समावयवी, ठीक है ना, यानी कि उनके क्या फॉर्म होते हैं, आइसोमर फॉर्म होते हैं। जैसे आपसे एक छोटा सा सवाल है मेरा कि सी फाइव एच टेन एक अपने पास मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले से आप इसके कितने समावयवी है यानी कि आइसोमर फॉर्म करेंगे, कितने आइसोमर यहाँ पर फॉर्म होते हैं, पॉसिबल है तो इसके कितने हैं, फाइव आइसोमर यहाँ पर पॉसिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कौन कौन से होंगे, देखो एक तो होगा वन पेंटीन, स्ट्रक्चर तो आप फॉर्म कर ही देंगे, यानी फर्स्ट नंबर कार्बन पर डबल बॉन्ड, ठीक है। अब आप कंप्लीट कर लेना ये बाकी बैलेंस चीज, ठीक है। ये क्या हो जाएगी, वन पेंटीन। इसी तरह से यहाँ पर क्या है कि अब डबल बॉन्ड को किसका दे, अब ये क्या फॉर्म हो जाएगी, टू पेंटीन, ठीक है। यहाँ पर तो वन, यहाँ पर ये टू पेंटीन फॉर्म हो जाएगी। इसके अलावा क्या है, ये तो हो गई कौन सी, अनब्रांच्ड। अब अपन करते हैं, ये तो क्या है, अशाखित श्रृंखला है। अगर अपने बात करें शाखित में, तो शाखित में यानी कि ब्रांच जो चेन फॉर्म होती है वो कौन कौन सी हो सकती है यहाँ पर, एक ये फॉर्म हो जाएगी, ठीक है ना। मैं एक ओनली स्केलेटन बना रहा हूँ यहाँ पर बेटा, ठीक है ना। कभी आप ये सोच रहे हैं कि बैलेंस ही कंप्लीट नहीं कर रहे हैं सर, ठीक है, तो बैलेंस ही तो आप हाइड्रोजन अटैच करने कर देना, ठीक है। तो मैं तो यहाँ पर आपको क्या है कि इसके समावयवी यहाँ पर ओनली ये बता रहा हूँ कौन कौन से यहाँ पर पॉसिबल है, कैसे आप बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि आप नंबरिंग अब इधर से होगी, ठीक है, वन और इसका क्या आ जाएगा थ्री। इसके अलावा <clears throat> और कौन सी फॉर्म हो सकती है यहाँ पर, नेक्स्ट स्ट्रक्चर यहाँ पर चार कार्बन की चेन और इस पर मेथिल ग्रुप अटैच कर दें, ठीक है। इसके अलावा एक आपकी स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाती है ये, और इस पर अटैच कर दें, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर कि आपको कौन कौन सी स्ट्रक्चर फॉर्म हो गई यहाँ पर। देखो इसमें तो क्या फॉर्म हो गया, ये वन पेंटीन, ये क्या हो गई टू पेंटीन, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा थ्री मैथिल, ये क्या है three methyl, three methyl one butene, ठीक है, थ्री मैथिल वन ब्यूटीन। ये क्या हो जाएगा यहाँ पर वन टू वन टू, तो आप इधर से नंबरिंग करेंगे तो यहाँ पर टू, ठीक है, तो टू पर ये है और टू पर ही डबल बॉन्ड है, तो क्या हो जाएगा टू मैथिल टू ब्यूटीन, ठीक है। इसके अलावा अगर इसकी नंबरिंग करें यहाँ पर तो इसमें क्या हो जाएगा वन टू, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू मैथिल और वन ब्यूटीन, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या होते हैं इसके आइसोमर यहाँ पर फॉर्म होते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि भी कुछ एल्किन्स हैं कि इनके अतिरिक्त क्या है कि एल्किन क्या है साइक्लो एल्किन के साथ क्रियात्मक समावता भी प्रदर्शित करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए अपने एग्जाम्पल लें कि यहाँ पर अपन बोले कि फंक्शनल जो ग्रुप वाली आइसोमेरिज्म है, ठीक है, फंक्शनल आइसोमेरिज्म यानी कि क्रियात्मक समावयता भी होती है। जैसे यहाँ पर क्या है कि प्रोपीन है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि ये साइक्लिक साइक्लोप्रोपेन फॉर्म हो सकती है यहाँ से, इससे, ठीक है, सेम फॉर्मूला है, ठीक है, एटॉमिक फॉर्मूला सेम रहेगा सी थ्री एच सिक्स, ठीक है। तो ये साइक्लो साइक्लिक आइसोमेरिज्म यहाँ पर शो हो सकती है। एक बात आती है यहाँ पर alkenyl, alkenyl radical, sorry alkenyl radical, यानी कि एल्किनिल मूलक। तो एल्किनिल मूलक कैसे फॉर्म होते हैं कि क्या होता है कि एल्किन के एक हाइड्रोजन से क्या है, सॉरी एक मॉलिक्यूल से क्या है कि एक हाइड्रोजन परमाणु हटाने पर जो एक संयोजी मूलक बनता है उसे क्या बोलते हैं, एल्किनिल मूलक, ठीक है ना। कि अब क्या है कि इसमें से कोई भी एक हाइड्रोजन एटम अपना रिप्लेस कर दें तो क्या होगा कि एक संयोजी यहाँ पर फॉर्म होगा, ठीक है ना। कि यानी कि कार्बन की एक वैलेंसी क्या रहेगी, फ्री रहेगी, तो उस कंडीशन में इनको क्या बोलेंगे यहाँ पर, एल्किनिल, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या है <coughs> C H two double bond C H, इस कार्बन की एक संयोजकता फ्री हो गई तो ये क्या हो जाएगा, एथिनिल, सॉरी एथिनिल। ऐसे ही क्या है कि अपन और एग्जांपल लें यहाँ पर C H three C H double bond C, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर वन प्रोपिनिल, वन प्रोपिनिल, तो ये क्या है इसके एल्किनिल फ्री रेडिकल है कि एल्किन के एक अणु से एक हाइड्रोजन परमाणु हटाने से जो एक संयोजी मूलक बनता है उसे क्या कहते हैं, एल्किनिल मूलक कहते हैं, ठीक है। इसके बाद बात आएगी इसकी प्रिपरेशन के मेथड्स, तो नेक्स्ट वीडियो से आपको विद नोट्स स्टार्ट करेंगे। तो क्या है कि आपको मैंने थोड़ा सा रफली भी इसलिए बताया क्योंकि आप जानते ही हैं, तो एक तो रिवाइज कराना था मेरे को ही, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो से अपना इनके प्रिपरेशन का मेथड स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Thank you.